प्यारे छात्रों, आप सबका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। हिंदी सुलभ भारती सातवीं कक्षा दूसरी इकाई का चौथा पाठ है शब्द संपदा। शब्द संपदा इस पाठ को लिखा है डॉक्टर सूर्य नारायण रणसुभे जी ने। उनका जन्म है 7 अगस्त 1942, गुलबर्गा, कर्नाटक। रचनाएं लगभग पैंसठ पुस्तकें, अनुवाद का समाजशास्त्र तथा हिंदी कथा साहित्य और देश विभाजन उल्लेखनीय है। डॉक्टर रणसुभे जी मराठी भाषी हिंदी लेखक, प्राध्यापक, अनुवादक, समीक्षक के रूप में जाने जाते हैं। प्रस्तुत निबंध के माध्यम से लेखक ने शब्दों की शक्ति को दिखाते हुए इनकी संपदा को बढ़ाने के लिए जागरूक किया है। अब आपके लिए स्वयं अध्ययन है, वाणी कैसी होनी चाहिए बताओ, यानी वाणी यानी हमारा बोलना, तो इसके बारे में आपको सोचना चाहिए हमें कैसे बोलना है। और मेरा एक अनुभव रहा है प्यारे बच्चों, जब भी मैं वीडियो बना के यूट्यूब पे डालता हूँ, आपके पढ़ाई में मदद हो इसलिए, तो कुछ बच्चे सही ढंग से कमेंट नहीं करते हैं, तो इससे पता चलता है कि उनकी वाणी है जो ख़राब है और उनके जो संस्कार हुए हैं उनके ऊपर आसपास के लोगों ने या उनके माँ-बाप ने जो संस्कार किए हैं वो ठीक नहीं है। तो ऐसे बच्चों को अपनी वाणी में सुधार करना चाहिए। आप भी कभी-कभी बोलने में थोड़े गलतियाँ करते होगे या किसी के साथ सही तरह से बात नहीं करते होगे या रफली किसी के साथ कठोरता से अपनी वाणी का प्रयोग करते होगे, तो यह पाठ समझने के बाद आप भी अपनी वाणी का सही प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो चलो अभी लेखक ने इस पाठ में क्या बताया है यह समझते हैं। आदिम व्यवस्था से सॉरी आदिम अवस्था से आधुनिक मनुष्य तक की विकास यात्रा का रहस्य किसमें है, क्या इसका तुम्हें पता है? अधिकांश लोग इसका उत्तर देते हैं कि अन्य प्राणियों की तुलना में मनुष्य का विकसित मस्तिष्क इस पूरी प्रगति व संस्कृति के मूल में है। अभी वर्तमान में हमारे टेक्नोलॉजी ने जो तरक्की की है, तो लोग मानते हैं कि आदमी के पास मस्तिष्क है और इस विकसित मस्तिष्क ब्रेन के कारण ही हमारी प्रगति हुई है, संस्कृति की तरक्की हुई है। यह उत्तर अपूर्ण है। लेखक का कहना है कि केवल बुद्धिमत्ता के कारण ही हमारी प्रगति नहीं हुई है। तो क्या कारण है? पूर्ण उत्तर यह है कि मनुष्य की प्रगति हुई वह इसलिए कि इस मस्तिष्क ने भाषा की खोज की।
देखो अभी इस तरक्की के पीछे क्या राज है, यह बताते हैं कि मस्तिष्क ने भाषा की खोज की, इसलिए हमारी तरक्की हो सकी है। भाषा ही सभी प्रगति की जड़ में है। दुनिया की सभी ज्ञान शाखाओं का विकास हुआ भाषा के कारण। भाषा का अर्थ है सार्थक शब्दों का व्यवस्थित क्रमबद्ध संयोजन। का यह संसार बड़ा विचित्र है। शब्दों की ताकत की ओर हमारा ध्यान कभी नहीं जाता। शब्द ही मनुष्य को ज्ञान से जोड़ते हैं, शब्द ही मनुष्य को मनुष्य से जोड़ते हैं और शब्द ही मनुष्य को मनुष्य से तोड़ते हैं। और एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे लेखक ने कही है कि शब्द में अपार शक्ति है। शब्द मनुष्य को ज्ञान देते हैं। शब्द के कारण मनुष्य मनुष्य से जोड़ते हैं, यानी मनुष्य का मनुष्य से रिश्ता होता है। अगर आप एक दूसरे के साथ प्रेम पूर्वक बातें करते हैं तो आपस में दोस्ती हो जाती है। और मनुष्य को मनुष्य से तोड़ने वाले भी शब्द है, यानी आप किसी के साथ कठोरता से बोले, कटु शब्द का प्रयोग करते हैं तो आगे वाला मनुष्य आपसे दोस्ती नहीं रखेगा, बात नहीं करेगा। यानी शब्द के कारण ही झगड़े होते हैं, मनुष्य के बीच मनमुटाव होता है और रिश्ते भी टूट जाते हैं। विज्ञान की दृष्टि से तो अक्षर ध्वनि के चिन्ह है। विज्ञान क्या कहता है कि ये जो भाषा के अक्षर है, यह केवल क्या है, ये ध्वनि के चिन्ह है, निर्जीव है। मनुष्य ही उन्हें अर्थ देता है, जीवंत बनाता है। जब शब्द जीवंत हो जाते हैं तो फिर उनमें मनुष्य के विविध स्वभाव, गुण आने लगते हैं। मनुष्य स्वभाव के जितने विभिन्न नमूने हैं, उतने ही शब्दों के स्वभाव के नमूने हैं। यानी मनुष्य स्वभाव के जितने भी नमूने होते हैं, उतने ही नमूने, उतने ही शेड शब्दों के भी होते हैं। यानी शब्द का भी स्वभाव होता है, ऐसा लेखक कहते हैं। जैसे कुछ लोग औरों को हंसाने का काम करते हैं, वैसे ही कुछ शब्द भी लोगों को हंसाते हैं। जैसे कुछ मनुष्य औरों को हमेशा तकलीफ देते हैं, वैसे कुछ शब्दों के उच्चारण मात्र से सामने वाला व्यक्ति व्यतीत हो जाता है। तो अब यहाँ पे शब्दों का लोगों के ऊपर क्या असर पड़ता है, यह बताया है कि कुछ शब्द होते हैं जो लोगों को हंसाते हैं और कुछ शब्द है जो बोलते हैं हम तो दूसरों को तकलीफ भी देते हैं। और प्यारे बच्चों, आपने भी जीवन में अनुभव किया होगा कि आपका दोस्त या आपके माँ बाप या समाज का कोई व्यक्ति आपको कुछ कठोर शब्द बोलता है तो आपका, आपके मन को तकलीफ होती है, आपको अच्छा नहीं लगता। तो शब्द ही तो था वह, कोई शस्त्र तो आपको उन्होंने मारा नहीं, मगर शब्द के कारण भी हमें व्यथित हो जाते हैं, भावना हमारी व्यथित हो जाती है। कई बार तो ऐसे शब्दों को सुनकर वह रोने भी लगता है। और आपने सुना होगा देखा भी होगा कि शब्द में इतनी ताकत होती है कि कुछ शब्द के प्रयोग से सामने वाला रो देता है। कुछ लोग बड़े प्रिय होते हैं, वैसे ही कुछ शब्द भी बहुत प्रिय होते हैं, उन्हें बार बार सुनने की, गुनगुनाने की इच्छा होती है। एक और कुछ शब्द धोखा देने वाले होते हैं, कुछ निरर्थक होते हैं, तो दूसरी ओर कुछ शब्द बहुत सज्जन, सात्विक, सभ्य और सुसंस्कृत होते हैं। कुछ शब्द निष्क्रिय बना देते हैं कि कुछ मत करो, जो भाग्य में है वह तो मिल ही जाएगा, नहीं है है तो नहीं मिलेगा। यानी अगर ऐसे हम शब्द किसी के सुनते हैं तो हम भी क्या करते हैं, निष्क्रिय हो जाते हैं, नहीं हमारे भाग्य में होगा तो हमें मिलेगा। तो लेखक का कहना है कि शब्द में इतनी ताकत है कि शब्द हमें निष्क्रिय बना सकते हैं। न्यूटन ने कहा है किसी भी काम की सफलता के लिए 90% परिश्रम की और 5% बुद्धि की और 5% सहयोग की जरूरत होती है। यानी न्यूटन जो महान वैज्ञानिक हुए हैं, साइंटिस्ट हुए हैं, उन्होंने कहा है कि अगर आपको जीवन में सफलता चाहिए तो 90% हिस्सा परिश्रम का, मेहनत का, प्रयत्न का होता है और पाँच परसेंट, पाँच टक्का बुद्धि होती है और पाँच टक्का सहयोग। यानी हम जो कहते हैं कि हमारे तकदीर में होगा तो होगा, तो वैसा नहीं होता। अगर आप में से कुछ लड़के क्लास में अच्छे नंबर लाते हैं तो क्या यह सहयोग के कारण थोड़ी मिलता है, और केवल बुद्धि के कारण भी नहीं मिलता, तो आपको पूरे साल पढ़ाई करनी पड़ती है। तो आपके जो सक्सेस में सफलता का जो प्रतिशत होता है वह परिश्रम का ही होता है। न्यूटन भी ऐसे ही कहते हैं। परंतु याद रखिए, किसी भी काम को पूर्णत्व देने के लिए 90% कठोर परिश्रम की जरूरत होती है। ऐसे शब्द जो हमें निष्क्रिय करते रहते हैं उन्हें हमें अपने जीवन व्यवहार से निकाल बाहर करना चाहिए। और यहाँ पे लेखक का संदेश है कि जो शब्द हमें निष्क्रिय बनाते हैं, कमजोर बनाते हैं, उन शब्दों को हमें जीवन से, व्यवहार से निकाल बाहर फेंकना चाहिए, ऐसे वह कहते हैं। यानी सकारात्मक शक्ति देने वाले, ऊर्जा देने वाले शब्द ही हमें प्रयोग में लाने चाहिए। कुछ भाषाओं के शब्द किसी भी अन्य भाषा से मित्रता कर लेते हैं और उन्हीं के आपके मित्रों में से कुछ ऐसे हैं जो सबसे घुल मिल सकते हैं। कुछ ऐसे होते हैं कि वे औरों से मित्रता नहीं कर पाते। शब्दों का भी ऐसा ही स्वभाव होता है। विशेषकर अंग्रेजी भाषा के कई शब्द जिस किसी प्रदेश में गए वहाँ की भाषाओं में घुल मिल गए। अब हम देखते हैं कि मराठी भाषा है, हिंदी भाषा है, तो जब भी लोग बोलते हैं तो उसमें इंग्लिश के शब्द होते हैं। यानी अभी इंग्लिश की भाषा, इंग्लिश जो भाषा है हमारे भाषा में घुल मिल गई है। बस रेल, कार, रेडियो स्टेशन आदि। कहा जाता है कि तमिल भाषा के शब्द केवल अपने परिवार, द्रविड़ परिवार तक ही सीमित रहते हैं। द्रविड़ परिवार तक ही सीमित रहते हैं। वे किसी से घुलना मिलना नहीं चाहते। अलबत्ता हिंदी के शब्द मिलनसार है, परंतु सब नहीं। मिलनसार है, मिलनसार का मतलब होता है मिलजुल कर रहने वाले। तो हिंदी के शब्द भी कुछ भाषा में चले गए हैं। कुछ शब्द तो अंत तक अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए रखते हैं। अपने मूल रूप में ही वे अन्य स्थानों पर जाते हैं। कुछ शब्द अन्य भाषा के साथ इस प्रकार जुड़ जाते हैं कि उनका स्वतंत्र रूप खत्म सा हो जाता है। हिंदी में कुछ शब्द ऐसे भी पाए जाते हैं जो दो भिन्न भाषाओं के शब्दों के मेल से बने हैं। अब वे शब्द हिंदी के ही बने हैं। जैसे हिंदी संस्कृत से वर्षगांठ, मांग पत्र, हिंदी अरबी फारसी से थानेदार, किताब घर, अंग्रेजी संस्कृत से रेल यात्री, रेडियो तरंग, अरबी फारसी अंग्रेजी से बीमा पॉलिसी आदि। यानी देखो अभी अरबी और फारसी के दो शब्द मिलकर और अंग्रेजी के शब्द मिलकर शब्द बना है बीमा पॉलिसी। इन शब्दों से हिंदी का भी शब्द संसार समृद्ध हुआ है। और ये जो बाहर के भाषा के शब्द हमारे हिंदी में आए हैं, इसी के कारण हिंदी भी समृद्ध हुई है। कुछ शब्द अपनी माँ के इतने लाडले होते हैं कि वे माँ मातृभाषा को छोड़कर औरों के साथ जाते ही नहीं। कुछ शब्द बड़े बिंदास होते हैं, वे किसी भी भाषा में जाकर अपने लिए जगह बना ही लेते हैं। शब्दों के इस प्रकार बाहर जाने और अन्य अनेक भाषाओं के शब्दों के आने से हमारी भाषा समृद्ध होती है। तो यानी भाषा समृद्ध होने का यहाँ पे क्या कारण बताया है कि हमारे भाषा के शब्द बाहर जाते हैं और दूसरी भाषा के शब्द हमारी भाषा में आते हैं तो भाषा समृद्ध होती है। विशेषता वे शब्द जिनके लिए हमारे पास प्रतिशब्द नहीं होते, ऐसे हजारों शब्द जो अंग्रेजी, पुर्तगाली, अरबी, फारसी से आए हैं, उन्हें आने दीजिए। जैसे brush, rail, pencil, radio, car, scooter, station आदि। ये जो शब्द है यह अंग्रेजी, पुर्तगाली, अरबी, फारसी भाषा से आए हैं, परंतु जिन शब्दों के लिए हमारे पास सुंदर शब्द है उनके लिए अन्य भाषाओं के शब्दों का उपयोग नहीं होना चाहिए। हमारे पास माँ के लिए, पिता के लिए सुंदर शब्द है, जैसे माई, अम्मा, बाबा, अक्का, अन्ना, दादा, बापू आदि। अब उन्हें छोड़ मम्मी डैडी कहना अपनी भाषा के सुंदर शब्दों को अपमानित करना है। तो लेखक यहाँ पे बताते हैं कि अगर हमारे भाषा में कोई शब्द बाहर से आता है और हमारे भाषा में उस शब्द के लिए प्रतिशब्द थोड़ा कठिन है ढूंढना, तो उसका उपयोग करना अच्छा ही है। जैसे brush, rail, pencil, radio, car है।
मगर लेखक यहाँ पे कहते हैं कि माँ के लिए हमारे पास अच्छे शब्द है, माई, अम्मा, पिता के लिए बाबा, अन्ना इत्यादि। तो लेखक का कहना है कि यह शब्द अच्छे लगते हैं हिंदी के। तो अब पिताजी को बाबा कहना अच्छा लगता है, तो लेखक कहते हैं कि डैडी क्यों कहे, या अब बच्चे अपने माँ को मम्मी कह के बुलाते हैं, तो लेखक का कहना है कि माई, माँ ये अच्छे शब्द लगते हैं हमारे भाषा के, तो यही हमें प्रयोग में लाना, लाने चाहिए। हमारे मुख से उच्चारित शब्द हमारे चरित्र, बुद्धिमत्ता, समाज और संस्कारों को दर्शाते हैं, इसलिए शब्दों के उच्चारण के पूर्व हमें सोचना चाहिए। और यहाँ पे बच्चों बहुत ही महत्वपूर्ण बात लेखक ने कही है कि हम जो शब्द प्रयोग करते हैं इससे हमारे बारे में पता चलता है। हम जो भी बोलते हैं, अगर आप अच्छा बोलोगे, मृदु बोलोगे, प्यार भरे शब्द का प्रयोग करोगे तो लोग आपको अच्छा बच्चा कहेंगे। नहीं तो अगर आपके बोलने में, बोली भाषा में अच्छे शब्द नहीं आते हैं तो लोग आपको नाम रखेंगे कि इसको अच्छा नहीं सिखाया है। तो लेखक यहाँ पे कहते हैं कि आप जो बोलते हैं तो उससे चरित्र समझ में आता है, बुद्धिमत्ता कितनी है, हमारी समझ कितनी है, क्या संस्कार दिए, ये सब बातें हमारे शब्द के उच्चारण से पता चलती है। इसलिए बहुत ही सावधानी पूर्वक शब्द का चयन करके दूसरों के साथ बोलना चाहिए। कम से कम शब्दों में अर्थपूर्ण बोलना और लिखना एक कला है। और लेखक कहते हैं कि बहुत ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं, कम से कम शब्दों में अर्थपूर्ण बोलना चाहिए और लिखना, और ऐसा करना एक कला है। यह कला विविध पुस्तकों के वाचन से, परिश्रम से साध्य हो सकती है। और हमें एक अच्छा वक्ता या अच्छा बात करने वाला व्यक्ति बनना है तो लेखक कहते हैं कि इसके लिए पुस्तकों का, विविध पुस्तकों का वाचन करना पड़ेगा और इसके लिए परिश्रम करना पड़ता है। मात्र एक गलत शब्द के उच्चारण से वर्षों की दोस्ती में दरार पड़ सकती है। अब किस समय किसके सामने किस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, इसे अनुभव, मार्गदर्शन, वाचन और संस्कारों द्वारा ही सीखा जा सकता है। तो कब किसी के साथ कौन से शब्दों का प्रयोग करना पड़ेगा, तो इसका निर्णय हमा, हमारे अनुभव से या किसी के मार्गदर्शन से या कोई किताब पढ़ के आपको समझ में आ जाएगा कि किसके साथ कैसे बात करना है। सुंदर, उपयुक्त और अर्थमय शब्दों से जो वाक्य परीक्षा में लिखे जाते हैं उस कारण ही अच्छी श्रेणी प्राप्त होती है।
और लेखक कहते हैं कि जिनके अक्षर सुंदर होते हैं और अर्थपूर्ण जो बच्चे लिखते हैं तो उनको अच्छे अंक मिलते हैं, उनके परसेंटेज अच्छे आते हैं। अनाप शनाप शब्दों का प्रयोग हमेशा हानिकारक होता है। और लेखक यहाँ पे कहते हैं कि अनाप शनाप शब्द जो होते हैं, निरर्थक बातें करना, जिसका कोई मतलब नहीं होता, टाइम पास, बहुत से बच्चे हैं या लोग हैं टाइम पास करते हैं, अनाप शनाप यानी टाइम पास करना, निरर्थक बातें करना, तो लेखक कहते हैं कि यह हानिकारक है। प्रत्येक व्यक्ति के पास स्वयं की शब्द संपदा होती है। बचपन से ही हम माँ से, हमारे परिवार से कुछ शब्द सीखते हैं, तो हर एक के पास अपने शब्द होते हैं। इस शब्द संपदा को बढ़ाने के लिए साहित्य के वाचन की ज़रूरत होती है। तो जब भी आप चाहेंगे कि आपको शब्द बढ़ाने हैं तो आपको क्या करना है, साहित्य पढ़ना है। साहित्य यानी किताबें, ग्रंथ। शब्दों के विभिन्न अर्थों को जानने के लिए शब्दकोश की भी ज़रूरत होती है। यानी आप सब लोग जानते हैं डिक्शनरी। जैसे हम अंग्रेजी का कोई शब्द नहीं आता तो डिक्शनरी देखते हैं, वैसे मराठी, हिंदी और अन्य भाषा की भी डिक्शनरी होती है, शब्दकोश होता है। तो आपको विभिन्न अर्थों का ज्ञान होने के लिए यह शब्दकोश भी देखना चाहिए। शब्दकोश का एक पन्ना रोज एकाग्रता से पढ़ोगे तो शब्द संपदा की शक्ति का पता चल जाएगा। तो लेखक कहते हैं कि ये शब्द संपदा बढ़ाने के लिए शब्दकोश का कंसिस्टेंसी आपको एक पन्ना पढ़ना है, और वह भी कैसे, कंसंट्रेशन से, एकाग्रता से, पूरा मन लगाकर, तभी आपके पास बहुत सारे शब्द आएंगे और आपकी भाषा में प्रभाव, आकर्षण आएगा। तो त, अब तय करो कि अपनी शब्द संपदा बढ़ानी है। और लेखक कहते हैं कि अब इस पाठ को तो आपने समझा है, तो आपको अब मान, मन में ठान लेना है कि अब मैं शब्द संपदा, शब्द संपदा को बढ़ाऊंगा। इसके लिए वाचन संस्कृति को बढ़ाओ। वाचन संस्कृति यानी आपको वाचन कला को बढ़ाना है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा आपको वाचन करना है। पढ़ना शुरू करो, तुम भी शब्द संपदा के मालिक हो जाओगे। और लेखक कहते हैं कि अभी से आपको पढ़ने का संकल्प लेना चाहिए और विविध पुस्तकें पढ़नी चाहिए। आप परीक्षा के लिए और अभ्यास करने के लिए तो अपने टेक्स्ट बुक पढ़ते ही हो, मगर और भी सारी किताबें हैं, ग्रंथ है, उनको भी पढ़ना चाहिए। तो प्यारे बच्चों, बहुत ही सुंदर पाठ है और मुझे भी याद आता है कि शब्द का जो सामर्थ्य होता है, भाषा का सामर्थ्य होता है, तो शब्द हमें कैसे चयन करने चाहिए। शब्द शब्द संभाल के बोलिए, शब्द के हाथ ना पाओ। शब्द शब्द संभाल के बोलिए, शब्द के हाथ ना पाओ। एक शब्द करता भलाई तो दूजा करता घाव। एक शब्द करता भलाई तो दूजा करता घाव।
और कबीर जी ने भी सुंदर कहा है शब्द की महत्ता के बारे में कि पोथी पढ़ी पढ़ी जगमुहा पंडित भयानक होए, ढाई आखर पड़े प्रेम का सो पंडित होए। यानी ढाई अक्षर जो प्रेम का है, प्रेम पूर्वक बातें सबको अच्छी लगती है। ऐसी बानी बोलिए कोई ना बोलिए झूठ, और ऐसी जगह बैठिए कोई ना बोले उठ। तो ऐसी बानी बोलनी चाहिए जो दूसरों को अच्छी लगे और इससे समाज में भाईचारा बढ़ेगा। तो प्यारे छात्रों, आपको इस पाठ से यही संदेश है और मेरा भी कहना है कि आप एक दूसरे के साथ जब भी बातें करेंगे तो प्रेमपूर्वक बातें करें, कठोर शब्द का प्रयोग न करें और एक दूसरे के साथ अच्छे से कोमलता से बर्ताव करें। ठीक है, आपने बहुत ही ध्यानपूर्वक इस पाठ को सुना और समझा, इसलिए आप सबके धन्यवाद। और अगले पाठ का वीडियो मैं बनाने वाला हूँ, तो आपको पढ़ाई में मदद होने के लिए इसकी नोटिफिकेशन पहले ही मिल जाएगी और इसके लिए आपको मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना है। Thank you.